नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग मोहम्मद अजीज़ साहब के एक ऐसे एल्बम गीत के बारे में बात करने वाले हैं जो गुलशन कुमार जी की प्रस्तुति में रिलीज हुई थी। यूँ तो मोहम्मद अजीज़ साहब ने गुलशन कुमार साहब की प्रस्तुति में बहुत सारे एल्बम हैं और बहुत सारी फिल्में हैं जिनमें काम किया है, लेकिन आज हम लोग एक ऐसे ही एल्बम के बारे में बात करने वाले हैं जो गुलशन कुमार जी की प्रस्तुति में रिलीज हुई थी और उस एल्बम में मोहम्मद अजीज़ साहब ने मोहम्मद रफ़ी साहब के एक ट्रिब्यूट गीत को गाया था जिसे आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया। दोस्तों, आप लोगों को उन्नीस सौ सतहत्तर की फिल्म अमर अकबर एंथोनी तो याद ही होगा और ये फिल्म काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ था और इस फिल्म में एक कव्वाली गीत थी जिसे मोहम्मद रफ़ी साहब ने गाया था। गीत के बोल हैं, तारीफ़ तेरी निकली है दिल से, आई है लब पे बन के कव्वाली, शिरडी वाले साईं बाबा। ये कव्वाली गीत सत्तर और अस्सी के दशक में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ था और ये गीत जो है वो ऋषि कपूर पे फिल्माया गया। लेकिन दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है इस बहुत ही खूबसूरत कव्वाली गीत को मोहम्मद अजीज़ साहब ने भी अपनी आवाज़ दिया था और एल्बम का नाम है ईश्वर सत्य है और ये एल्बम दो हज़ार पाँच में रिलीज हुई थी और गुलशन कुमार जी की प्रस्तुति में रिलीज हुई थी टी सीरीज पर। और इस एल्बम में मोहम्मद अजीज़ साहब ने एक ही गीत गाया था मोहम्मद रफ़ी साहब का, जिसे आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया। और अगर आप ये गीत जो है वो मोहम्मद अजीज़ साहब की आवाज़ में सुनेंगे तो बस सुनते ही रह जाएंगे। आप लोगों ने मोहम्मद रफ़ी साहब की आवाज़ में ये कव्वाली गीत जो है वो बहुत ही ज़्यादा सुने होंगे, लेकिन बहुत ही कम लोगों को पता है कि मोहम्मद रफ़ी साहब के इस सुपरहिट कव्वाली गीत को मोहम्मद अजीज़ साहब ने भी अपनी आवाज़ दिया था। तो आइए एक झलक इस गीत की तरफ।
आई है लब पे बन के कवाली, शिरडी वाले साईं बाबा।
तो यही एल्बम है दोस्तों ईश्वर सत्य है और इस एल्बम में मोहम्मद अजीज़ साहब ने अपनी आवाज़ दिया था। यूँ तो ईश्वर सत्य है एल्बम जो है वो अलग-अलग पार्ट में बना है और बहुत सारे सिंगर हैं जिन लोगों ने अपनी आवाज़ दी है, लेकिन दो हज़ार पाँच में रिलीज हुई ईश्वर सत्य है, इसमें मोहम्मद अजीज़ साहब ने भी अपनी आवाज़ दिया था। और इस एल्बम में अनुराधा पौडवाल, महेंद्र कपूर, सोनू निगम, सुखविंदर सिंह, इसके साथ ही मनहर उदास, बेला सुलाखे, साधना सरगम जैसे कई बड़े-बड़े दिग्गज सिंगर हैं जिन लोगों ने काम किया है और इसमें का जो गीत है वो बेहद ही ज़्यादा पॉपुलर हुए हैं। और दोस्तों, ईश्वर सत्य है एल्बम में पुराने हिंदी गीतों को इन सिंगरों ने अपनी आवाज़ दी है। ये एक ट्रिब्यूट एल्बम है जिनमें मोहम्मद रफ़ी और कई ऐसे सिंगर हैं जिन लोगों के गीतों को अलग-अलग सिंगरों ने अपनी आवाज़ दी है और बहुत ही बढ़िया भजन एल्बम है दोस्तों, जो आप लोगों को काफ़ी पसंद आएगा। और दोस्तों दो हज़ार चार में भी इसकी अलग पार्ट आई थी, क्योंकि गुलशन कुमार साहब ने ईश्वर सत्य है इस एल्बम को अलग-अलग पार्ट में रिलीज किया था। और दोस्तों 2004 में ईश्वर सत्य की और अलग पार्ट आई थी जिसे आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया। और 2005 में आई album-ishwar satya hai में मोहम्मद अजीज साहब ने अपनी आवाज़ दिया था, जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं। यूँ तो मोहम्मद अजीज साहब ने टी सीरीज़ पे और ऐसे बहुत सारे एल्बम हैं जिनमें काम किया है और ट्रिब्यूट गीत भी गाया है, जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को ईश्वर सत्य है एल्बम का ये गीत जो है वो मोहम्मद अजीज साहब की आवाज़ में कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप लोगों ने मोहम्मद रफ़ी साहब के ऐसे बहुत सारे गीत हैं जो मोहम्मद अजीज साहब की आवाज़ में सुने ही हैं, लेकिन आप लोगों को अमर अकबर एंथोनी फिल्म का ये कव्वाली गीत जो है वो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे पूरा उम्मीद है ये कव्वाली गीत जो है वो आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। तो और ऐसे ही जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thanks दोस्तों हमारी वीडियो वॉचिंग करने के लिए।